आदत ही इंसान को बनाती है और आदत ही इंसान को बर्बाद भी करती है। एक सफल इंसान के अंदर भी बुरी आदतें होती है, लेकिन वह सफल इंसान अपने बुरी आदतों को अच्छी आदतों से रिप्लेस कर देता है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ सफल इंसान की 10 ऐसी आदतों के बारे में जो आप भी अपने अंदर बहुत आसानी से डाल सकते हैं और आप भी सफल हो सकते हैं। यह बात जानना बहुत ही ज़रूरी है कि किसी भी आदत को खत्म नहीं किया जा सकता, सिर्फ उस आदत को अच्छी आदत के साथ रिप्लेस किया जा सकता है। एक, किसी के कहने का इंतजार नहीं करते हैं। सफल लोगों की पहली आदत होती है कि वो किसी के कहने का इंतजार नहीं करते कि कोई मुझे आकर कहेगा और तब मैं आगे बढ़ूंगा। आप सभी लोगों ने बैलगाड़ी जरूर देखी होगी जिसमें एक चलाने वाला होता है जो बैल को बार-बार आर गड़ाता है और तभी बैलगाड़ी आगे बढ़ता है, और जब आर गड़ना बंद कर देता है तब बैल धीरे-धीरे चलता है या रुक जाता है। बहुत सारे लोगों को ऐसी ही आदत होती है कि जब तक कोई उन्हें पीछे से आर नहीं गड़ाएगा तब तक वो कोई काम नहीं करेंगे, तब तक वो आगे नहीं बढ़ेंगे। आप भी बहुत बार ऐसा ज़रूर करते होंगे कि किसी का Motivational Video आएगा, उसे सुनूंगा, फिर आगे बढ़ूंगा। आपको इंतज़ार होता है कि कोई व्यक्ति आकर आपको मोटिवेट करेगा और उसी के बाद मैं आगे बढ़ूंगा, लेकिन ये बिल्कुल ही गलत है। दो, अपनी इंद्रियों पर पूरा कंट्रोल होता है। दूसरी आदत होती है कि उनकी अपनी इंद्रियों पर पूरा का पूरा कंट्रोल होता है। उन्हें पता होता है कि उन्हें क्या देखना है, क्या सुनना है, क्या टेस्ट करना है, क्या चीज़ अपनी बॉडी में फील करनी है। असफल वाले व्यक्ति जब भी किसी लड़की को देखते हैं तो कहते हैं वाह वाह क्या लड़की है, और दिन भर मोबाइल में स्क्रॉलिंग कर करके उसी चक्करों में पड़े रहते हैं। लेकिन सफल habits वाला व्यक्ति ऐसा बिल्कुल नहीं सोचता है। वह सोचता है कि वाह क्या लड़की है, इसमें कितने अच्छे गुण हैं, इनसे मुझे कुछ जरूर सीखना चाहिए। असफल हैबिट वाला व्यक्ति जब भी किसी चीज को देखेगा तो उसके मुंह में पानी आ जाएगा, उसे रहा नहीं जाएगा, वह कंट्रोल नहीं कर पाएगा। लेकिन सफल व्यक्ति को पता होता है, उसकी आदत होती है कि मुझे क्या चीज खानी है और क्या चीज नहीं खाना है। उसे अपने आप पर कंट्रोल होता है कि आप चाहते हैं कि इंद्रियों को कैसे कंट्रोल करते हैं। तीन, कभी भी काम को टालते नहीं हैं। तीसरी आदत होती है कि वो किसी भी काम को टालने की प्रवृत्ति नहीं रखते हैं।
काल करे सो आज कर, आज करे सो अब पल में प्रलय होएगी, बहुरी करेगा कब। लेकिन मूर्ख इंसान कहता है प्रलय आ जाएगी तो काम ही क्यों करना है। मूर्ख इंसान को यह समझना होगा कि प्रलय का मतलब प्रलय नहीं है, प्रलय का मतलब है समस्याएं, विपत्तियां। कोई भी समस्या, कोई भी विपत्ति कभी भी आ सकती है, इसीलिए अपने काम को पहले की तैयार करके रखना चाहिए। जैसे ही गर्मी का मौसम आया, एक चिड़िया में एक बंदर को कहा कि चलो रहने की व्यवस्था कर लेते हैं, क्योंकि थोड़ी दिन बाद ही पानी आने वाला है। लेकिन बंदर मस्ती करते रहा और कहा कि अभी तो बहुत समय है, तुम बनाओ घोंसला, मैं तो अभी मस्ती करूंगा। वो पूरा समय मस्ती करते रहा और देखते ही देखते बारिश का मौसम आ गया। चिड़िया अपने घोंसले में आराम से रहने लगी, लेकिन बंदर को रहने के लिए कोई जगह नहीं थी। आप में से भी कई लोग ऐसे होंगे जो काम को टाला करते हैं। असफल व्यक्ति बोलता है कि आज करूंगा, कल करूंगा, लेकिन सफल व्यक्ति कहता है अभी करूंगा। चार, पैसों की बचत करते हैं। चौथी सबसे इम्पोर्टेंट आदत होती है सेव करना। जितना भी पैसा वो लोग कमाते हैं उनमें से बीस परसेंट सेव जरूर करते हैं और जो भी पैसे को सेव किया है उन पैसों को इन्वेस्ट करते हैं आगे के लिए। लेकिन असफल लोगों की आदत होती है कि जैसे ही पैसे कमाते हैं वो खर्च करना शुरू कर देते हैं और जितना पैसा कमाया है उससे ज्यादा खर्च करते हैं। आजकल आप सभी को तो पता है कि क्रेडिट कार्ड आ गए हैं, उसकी वजह से आप बीस हजार रुपए कमा रहे हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड की लिमिट चालीस हजार, पचास हजार की है। आप जितना कमाते हैं उससे ज्यादा खर्च कर देते हैं और यही वो बुरी आदत है जिनके कारण कोई भी इंसान जिंदगी भर गरीब बना रह सकता है। पाँच, रोजाना किताबों को पढ़ता है। सफल व्यक्ति हर रोज लगभग पचास पेज पढ़ता है। सफल व्यक्ति को पता होता है कि अभी मैं अज्ञानी हूँ, मुझे बहुत सारे ज्ञान की जरूरत है, मुझे कुछ नहीं पता है, और इसीलिए वो हर रोज हमेशा के लिए कुछ सीखता रहता है और कभी भी घमंडी नहीं होता है। लेकिन असफल व्यक्ति की आदत होती है कि यदि वो थोड़ा सा भी नॉलेज ले लेता है, थोड़ा सा ज्ञान उसके अंदर आ जाता है, तो उसे लगता है कि मैं बहुत ज्यादा ज्ञानी हो चुका हूँ और बहुत ज्यादा घमंडी भी हो जाता है। छह, सफल इंसान उचित रूप से आराम करता है। एक सफल इंसान हमेशा एक प्रॉपर रेस्ट लेता है। उसे पता होता है कि मुझे छह से सात घंटे का रेस्ट लेना ही लेना है, लेकिन असफल इंसान या तो बहुत ज्यादा दस से ग्यारह घंटा सोएगा या फिर बहुत ज्यादा मोटिवेट होकर तीन से चार घंटे ही सोएगा, जो कि बहुत ही गलत बात है।
सफल इंसान को पता होता है कि दिन भर जितनी भी एनर्जी मुझे चाहिए वो कहाँ से आएगी, उसे पता है कि मुझे कब सोना है, कब जागना है, लेकिन असफल इंसान को कभी पता ही नहीं होता है कि 10 बजे सोना है, 11 बजे सोना है, 12 बजे सोना है या 1 बजे सोना है। वो अपना टाइम कभी भी फिक्स कर ही नहीं पाता है, जिसकी वजह से अगला दिन उसका पूरी तरह से खराब चला जाता है। सात, सफल इंसान कभी भी आलस नहीं करते हैं। सफल लोगों की सातवीं आदत होती है कि वो कभी भी आलस नहीं करते हैं। आपने अपने अंदर ये बहुत बार देखा होगा कि आप किसी भी काम में आलसी कर जाते हैं। आलस आता कहाँ से है? बहुत सारे लोग आलस और टालमटोल की प्रवृत्ति को एक ही मानते हैं, लेकिन दोनों ही अलग होती है। आलस आता है हमारे फिजिकल पार्ट से और टालमटोल की प्रवृत्ति होती है हमारी मेंटल स्टेट से। आलस आता क्यों है ये जानिए। आलस तब आएगा जब आप बहुत ज़्यादा खा लेंगे। आपका कोई फेवरेट चीज़ है और आपने बिना लिमिट के बहुत ज़्यादा खा लिया है। अभी आपके बॉडी को उसे पचाने के लिए रेस्ट चाहिए। अब सेम टाइम पे अगर आप कोई काम करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बॉडी कहेगी उस चीज़ को पचाने के लिए मुझे रेस्ट चाहिए, और फिर आपको नींद आएगी, उबासी आएगी और जिसके कारण आप काम नहीं कर पाते हैं। एक सफल इंसान को पता होता है कि मुझे क्या खाना है, कब खाना है और कितना खाना है, लेकिन एक असफल इंसान को ये कभी पता नहीं चलता। उसके सामने जितनी भी चीजें आती है वो सोचता है कि मैं सारी की सारी खा लूं और बाद में इसी वजह से वो बहुत ज्यादा आलस करता है। आठ, सफल इंसान कभी भी मल्टीटास्किंग नहीं करते हैं। अगली आदत होती ही कि सफल व्यक्ति कभी भी मल्टीटास्किंग नहीं करते हैं। एक बार में एक काम अपने हाथ में लेते हैं, उसे अच्छी तरह से फिनिश करते हैं और उसी के बाद अगला काम अपने हाथों में लेते हैं। लेकिन जो व्यक्ति असफल हैबिट रखते हैं वो बहुत सारे काम एक बार में अपने हाथों में ले लेते हैं और उनसे ना ये काम होता है और ना ही वो काम होता है और पूरा समय परेशान होता रहता है और अपना पूरा समय खराब कर लेता है। मल्टीटास्किंग एक मिथ है। आपका ब्रेन मल्टीटास्किंग के लिए नहीं बना है, वो सिर्फ एक बार में एक ही चीज कर सकता है, तो आप मल्टीटास्किंग करने से बचना चाहिए। नौ, सफल व्यक्ति सोच समझ कर काम करता है। हर सफल व्यक्ति किसी भी काम को करने से पहले सोचता है और उसके बाद काम करता है, और असफल व्यक्ति या जिसकी आदत सही नहीं होती है वो व्यक्ति पहले काम को कर लेगा, उसके बाद परेशान होगा कि ये काम मैंने क्यों कर लिए।
इसका साफ साफ मतलब है कि जितने भी सफल लोग होते हैं वो भविष्य को देखकर काम करते हैं कि ये चीज़ आज मैं कर रहा हूँ, इसका भविष्य में क्या रिजल्ट होगा, क्या इसका सही रिजल्ट मिलेगा या इसका रिजल्ट बहुत ही गलत मिलेगा। आजकल के बहुत सारे युवा थोड़े समय के एंटरटेनमेंट के लिए बहुत सारे प्रेम प्रसंगों में पड़ जाते हैं जो बाद में उन्हें बहुत सारे दिक्कत दे देते हैं। वो इमोशनली बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं। यदि उन्होंने थोड़ा सा भी फ्यूचर देख कर किया होता तो इस प्रकार का मेंटल ब्रेकडाउन उन्हें कभी नहीं सहना पड़ता।